नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। तो यहाँ पर UPSI के लिए मूलविधि संविधान और सामान्यज्ञान का प्रैक्टिस सेट नंबर 20 आ चुका है। 40 प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन्हें अग्रिम कर के भुगतान से छूट प्राप्त है? किसको दोस्तों इनमें से जो है अग्रिम कर के भुगतान से छूट प्राप्त है? तो दोस्तों यहाँ पर जो हो जाएगा वो जो है आवासीय वरिष्ठ नागरिक जो है इनको यहाँ पर छूट प्राप्त हो जाती है, आप जानते होंगे। सी यहाँ पर बिल्कुल ही रेड आंसर हो जाएगा। और ये जो है आयकर अधिनियम की जो आयकर अधिनियम है आप जानते हैं 1961, इसकी धारा जो है, इसकी जो धारा है वो 207 के अंतर्गत है। नेक्स्ट बात करेंगे, मेघालय राज्य में अवस्थित है निम्न में से निम्न पर्वतों का पूर्व से पश्चिम जो है सही क्रम क्या है वो बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में आपका ठीक दिया गया है, आपका जयंतिया, खासी और गारो, ये सब मेघालय में है, ये याद रखिएगा। ए बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, जयंतिया, खासी और गारो, ए बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, क्रम है। नेक्स्ट बात करेंगे सूचना का अधिकार जो है आरटीआई की बात कर रही है, आरटीआई 2005 की बात कर रही है, ठीक है। का मूल उद्देश्य सरकार के कार्य में बढ़ावा देना है, किस चीज़ में? पारदर्शिता में, बिल्कुल जवाबदेही में भी, इसीलिए तो जो है आरटीआई लागू है। तो बिल्कुल दोनों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर डी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, जवाबदेही और जो है पारदर्शिता दोनों, एल और एम दोनों। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित झीलों में से कौन सी सबसे गहरी झील है भैया? तो याद रखेंगे एग्जाम में ये रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार आता है, बैकाल झील। सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। रूस के साइबेरिया क्षेत्र में ये है और पहले नंबर पर है। दूसरा कौन सा है? दूसरा याद रखिएगा टंगनिका जो है ये है, और ये जो है दक्षिण अफ्रीका का है। याद रखेंगे डी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पर बैकाल यहाँ पर सबसे गहरी पूछा है तो ये दूसरे नंबर पे है, ये पहले नंबर पे है, बैकाल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा का मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिएगा रूजवेल थे। कौन थे? एलेनोर रूजवेल। सी यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, सी यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट बात करेंगे काल काल्डेरा जो है निम्नलिखित में से किस प्रक्रम से निर्मित जो है जल जो स्था स्थलाकृति है, माने कौन सा किससे निर्मित जो है स्थलाकृति है ये ज्वालामुखी से। तो दोस्तों याद रखेंगे बी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, ज्वालामुखी से। क्या नाम है? काल्डेरा दोस्तों जो है काल्डेरा, ये जो है ज्वालामुखी से निर्मित जो है, इस ज्वालामुखी प्रक्रम से जो निर्मित है वो काल्डेरा ही, याद रखिएगा स्थलाकृति। नेक्स्ट बात करेंगे कौन सा प्रोग्राम एक दुर्भावनापूर्ण कार्यक्रम है, माने दुर्भावना से उसको जो है चलाया जाता है, जो उस समय निष्पादित होता है जब एक निश्चित मापदंड पूरा किया जाता है या एक निश्चित फाइल तक पहुंच, पहुंच जाता है।
या एक निश्चित कुंजी संयोजन दबाया जाता है। तो ये दोस्तों लॉजिक बम होता है, इसको दोस्तों जो है प्रवेश करके सिस्टम में उसको ख़राब करने के लिए यहाँ पर जब भी की दबाएगा वो तो तुरंत ही यहाँ पर जो है वो सब जो है लॉजिक बम, बम से ही पता चल जा रहा है आपको। तो यहाँ पर जो है ए राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। ये दुर्भावनापूर्ण होता है कार्यक्रम, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे, इंटेलिजेंस विभाग विभाग यूज करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो है बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय में बोधिसत्व क्या नाम है, अवलोकितेश्वर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? और कोई इनका नाम है तो याद रखिएगा पाणी है, पद्मा पाणी। यहाँ पर डी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। पद्मा पाणी दोस्तों इनको कहते हैं, डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे भारतीय न्यायालय में जनहित याचिका दायर करने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है। एक्स देखते हैं, एक्स में क्या बात हो रहा है। एक्स में बोला रहा है दिल्ली में रहने वाला व्यक्ति उड़ीसा में रह रहे कुछ श्रमिकों के शोषण के संबंध में जनहित याचिका दायर कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। साथ ही साथ वाई में क्या बात है भैया, न्यायालय में जनहित याचिका को पीड़ित पक्ष या किसी तीसरे पक्ष के बजाय न्यायालय भी दायर किया जा सकता है, बिल्कुल ना न्यायालय द्वारा भी दायर किया जा सकता है, न्यायालय स्वतः भी दायर कर सकता है। तो दोनों जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सही बताना तो, तो सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन का सूची दो से मिलान करना है। तीर्थंकर है, तीर्थंकर किसमें होते हैं, जैन धर्म में या फिर कह सकते हैं जैन पंथ में। तो यहाँ पर दोस्तों जो है आपको यहाँ पर मिलान करना है कि इनका जो है लक्षण क्या है। लक्षण, प्रतिमा लक्षण मतलब ये है कि किसी जो जैन तीर्थंकर हैं उनके लिए कोई सिंबॉलिक चीज़ है। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे संभवनाथ जो हैं इनके ये जो है थर्ड हैं, जैन तीर्थंकर है तीसरे, तीसरे हैं, याद मैं लिखते चल रहा हूँ यहाँ पे, तो तीसरे ये हैं। और इनका जो है वो है अश्व, यानी घोड़ा जो है इनका सिंबल है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों देखेंगे पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ का आप कई बार जानते होंगे, पार्श्वनाथ जो है ये कितने हैं, तेईसवें हैं, तेईसवें हैं, यहाँ पर ही लिख दे रहे हैं, तेईसवें हैं। और इनका जो है, इनका जो है वो आपका हो जाएगा सर्प, सर्प यहाँ पर इनका हो जाएगा। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, दो हो जाएगा, यानी ए का तीन, ए का तीन और बी का दो, बिल्कुल आपका सी की तरफ यहाँ पर इशारा कर रहा है। और मल्ली, मल्लीनाथ जो है, मल्लीनाथ जो है ये जल कलश जो है इनका चिन्ह है। और आप जानते हैं सिंह जो है वो किसका है, वो महावीर स्वामी का है। तो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मल्लीनाथ जो है ये उन्नीसवें तीर्थंकर हैं और चौबीसवें जो है महावीर स्वामी हैं। दोस्तों याद रखिएगा सी यहाँ पर जो है बिल्कुल ठीक यहाँ पर आंसर दे रहा है।
नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान देकर सही विकल्प यहाँ पर चुनना है। ए में क्या बात हो रहा है, क कथन ए में बात हो रहा है कि क दस वर्ष की आयु का एक बालक है जो कार्य के प्रकृति को समझने में जो है क्षमता से युक्त है, माने कि कोई भी काम वो कर रहा है ये सब चीज़ वो जानता है, अनजान नहीं है, ठीक है। तो सयासय माने उसके बाद क्या हुआ, ख की मृत्यु कारित कर देता है, उसी के आशय से ख की मृत्यु कर देता है, तो क दोष सिद्धि हेतु उत्तरदायी है। बिल्कुल दोस्तों देखिए, अगर बात करें यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, और इस पे आपको एग्जाम में पक्का क्वेश्चन मिल जाएगा। आपको जो है आईपीसी की जो धारा है वो तिरासी है। तिरासी क्या कहती है भैया, तिरासी कहती है कि सात वर्ष से लेकर के बारह वर्ष के जो बच्चे हैं इनको जो है छूट दिया गया है। लेकिन बात सुनिएगा, इसमें यह है कि उनको अपने कार्य के बारे में नहीं पता होना चाहिए, ये नहीं कि उसको मालूम है। कई बच्चे होते हैं जो नहीं उतना जानते हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जो कि जानते हैं कि हम क्या कर रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर जो है उसको जो है दोष सिद्ध हेतु जो सो उत्तरदायी माना जाएगा, बिल्कुल माना जाएगा, यानी ये आपका सही है। यहाँ पर कारण क्या बता रहा है, सात वर्ष से अधिक किंतु बारह वर्ष से कम आयु को जो कार्य है प्रकृति को समझने में अक्षम जो शिशु हैं आपराधिक दायित्व से मुक्त हैं, बिल्कुल मुक्त हैं, लेकिन जो समझने में अक्षम है, यहाँ पर बात किया गया प्रकृति को समझने में, लेकिन यहाँ पर क्या है ये कार्य की प्रकृति को समझने में क्षमता से युक्त है, यानी दोस्तों ये सही है, ये भी सही है, लेकिन आर ये कारण नहीं है, यानी ये देखिए दोनों सही है, लेकिन परंतु क्या है कि आर जो है ए का जो है व्याख्या सही नहीं कर रहा है, तो बी यहाँ पर बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा तिरासी वाला आता है। नेक्स्ट बात करेंगे, उत्तर प्रदेश का वह कौन सा स्थल है जो बौद्ध एवं जैनी दोनों के लिए दोस्तों ख्याति प्राप्त है, माने कि जाना जाता है। तो याद रखिएगा ये जो स्थान है ये भैया है कौशाम्बी, कौशाम्बी है, याद रखेंगे। कौशाम्बी जो है ये जैन और बौद्ध दोनों के लिए दोस्तों जो है आ, क्या कहते हैं वो लोग, प्रख्यात मतलब ख्याति प्राप्त है, या फिर कहें तो इम्पोर्टेंट प्लेस है इन दोनों धर्मों के लिए, या फिर कहें तो दोनों समुदायों के लिए। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बाघ तथा संकटपन्न जो पशु है माने जी, जो जिन पे संकट है के संबंध में अपराध नियंत्रण ब्यूरो का गठन कौन करता है? तो इसके संबंध में दोस्तों जो है कौन जो है इसका गठन करता है? तो दोस्तों ये जो ब्यूरो है नियंत्रण अपराध नियंत्रण ब्यूरो है, इसका गठन केंद्र सरकार करता है, याद रखेंगे केंद्र सरकार करता है। वन्य जीव अधिनियम आप जानते ही हैं, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम आपका उन्नीस सौ बहत्तर है। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, केंद्र सरकार करता है, याद रखिएगा। बिंदुसार किस संप्रदाय के अनुयायी था, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है भैया। तो हिंदू धर्म आएगा, ब्राह्मण धर्म आएगा, तो आप कर देंगे बिल्कुल सी यहाँ पर आंसर हो जाएगा। लेकिन सुनिएगा ध्यान से, ये आजीव देखिए ये था भले ही, लेकिन आजीवकों को और भी जो पंथ पंथ हैं सबको जो है आजीविकों का काफ़ी यहाँ पर जो है सम्मान था यहाँ पर, ठीक है। तो ए बिल्कुल ही रेड, मतलब यहाँ पर जो है सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 किस घोषणा के परिप्रेक्ष्य में पारित किया गया था? तो दोस्तों स्टॉकहोम में घोषणा हुआ था। स्टॉकहोम में आपका 1972 में दोस्तों जो है एक सम्मेलन हुआ था, उसमें दोस्तों जो है पर्यावरण से रिलेटेड ये था और उसमें ये जो है कहा गया था। और यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाए, जो हमने 1986 में किया है ये इसी के बदौलत इसी के बाद किया है। तो जो हमारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भारत का है ये दोस्तों जो है इसी के बाद का है। तो बिल्कुल ही आपका स्टॉक स्टॉकहोम जो घोषणा है यही यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट बात करेंगे संकटग्रस्त जो प्रजाति है की सूची किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? तो याद रखेंगे संकट जो ग्रस्त है माने जो लुप्त होते हैं या फिर जो क्या कहते हैं खत्म हो सकते हैं या फिर जिन पे संकट है, ऐसे संस्थाओं की दोस्तों मतलब ऐसे प्रजातियों की जो सूची बनाता है वो आई यू सी एन बनाता है। इस इस ये जो स्थापित है ये 1948 को स्थापित है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल, आई से इंटरनेशनल, you से यूनियन, इंटरनेशनल यूनियन फॉर आपका सी से क्या हो जाएगा कंजर्वेशन ऑफ दोस्तों आपका क्या हो जाएगा ऑफ नेचर, ठीक है। तो international union, international union for conservation of nature ये जो है यही जो है रेड जैसे लाल सूची में रखता है। बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। 1948 में ये जो है क्या है स्थापित है, याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे किस वाद में यह अभिनिर्धारित किया गया कि जो पुलिस, जो व्यक्ति पुलिस हिरासत या जेल में है उसे जीवन के अधिकार से वंचित नहीं किया जाए। तो दोस्तों ये कौन से वाद में कहा है सुप्रीम कोर्ट ने? तो याद रखेंगे नीलवती दोस्तों बोहरा जो है बनाम उड़ीसा राज्य है, ए बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। इसी के मतलब यही जो है वाद में कहा गया है, उन्नीस सौ तिरानवे का वाद है। इसमें यह कहा गया है कि भैया पुलिस जो है या फिर जो ऑफिसर गिरफ्तार करते हैं या फिर जेल में, ऐसा ना हो कि जो है उसके जीने का मतलब जो अधिकार है उससे उनको वंचित रखा जाए। तो ए बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। खाना पीना इत्यादि उनका तबीयत वबीयत जो सब ये सब है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे साइलेंट वैली आंदोलन दोस्तों किस लिए चलाया गया था? साइलेंट वैली जो आंदोलन है वो किससे रिलेटेड है भैया? तो ये रिलेटेड है जैव विविधता से। जैव विविधता संरक्षण हेतु जो है उनको रक्षा करने के लिए दोस्तों ये चलाया गया था। केरल के, केरल में चलाया गया है, पलक्कड़ में दोस्तों ये चलाया गया था, याद रखेंगे। केरल में दोस्तों याद रखेंगे, सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, जैव विविधता से रिलेटेड है।
वही यहाँ पर जो है मेन मोटिव था। नेक्स्ट बात करेंगे, मोटर यान अधिनियम है 1988 के अंतर्गत बीमा नहीं किए जा किए गए यान को, यान मतलब गाड़ी की बात हो रही है, को चलाने पर कितने माह तक का दोस्तों कारावास हो सकता है? तो दोस्तों तीन माह, अगर आप जो है थर्ड पार्टी वाला नहीं लिए हैं, क्या कहते हैं वो इंश्योरेंस बीमा, और ये यान जो है हिंदी में कुछ चीज़ है जो कि दो दो तीन तीन चीज़ के लिए यूज होता है, तो गाड़ी के लिए यूज हो रहा है मोटर यान, आप सुने होंगे, देखिए यान यान है मतलब एरोप्लेन की बात नहीं हो रही है, गाड़ी की ही बात हो रही है। तो यहाँ पर तीन माह तक का और दो हज़ार रुपये का आपका जुर्माना हो सकता है। साथ ही साथ एक और चीज़ है, अगर दोबारा पकड़े जाते हैं तो तीन माह प्लस चार हज़ार तक का आपका जुर्माना हो सकता है। तो यहाँ पर तीन माह जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी, बिल्कुल ही यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी क्वेश्चन। और साथ ही साथ जो है आप धारा याद रखेंगे, धारा कौन सा है ये मोटरयान का आपका उन्नीस सौ अट्ठासी का जो धारा है वो एक सौ छियानवे धारा नंबर है इसके अनुसार। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, मैंने गलती कौन सा है। चिपको आंदोलन आप जानते हैं जो सुंदरलाल बहुगुणा है इनसे रिलेटेड है, ये लोग उसमें थे, काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पर देंगे नवदन्या आंदोलन है, ये भी जो है वंदना शिवा ये भी थे। और मैत्री आंदोलन दोस्तों जो है ये भी जो है कल्याण सिंह रावत, ये भी आपका सही है। तो कौन सा गलत है यहाँ पर दोस्तों जो है आपका दिया गया है तृप्ति देसाई, किसके लिए जो है तृप्ति देसाई दिया गया है आपके जो है नर्मदा बचाओ के लिए, लेकिन नर्मदा बचाओ के लिए कौन कौन नाम था वो आपके जो फेमस है वो याद रखेंगे। अरुण जो चिप चिपको आंदोलन था वो पेड़ों से संबंधित था, ये याद रखेंगे। साथ साथ इसमें जो नर्मदा बचाओ था उसमें कुछ नाम है जो कि इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। मे मेधा पा, पाटकर, मेधा पाटकर, साथ ही साथ बाबा आमटे, बाबा आमटे और दोस्तों जो है अरुंधति राय, ये जो है तीन लोग का नाम काफ़ी यहाँ पर इंपॉर्टेंट था। लेकिन यहाँ पर क्या दिया है जो है तृप्ति देसाई दे रखा है, तो यहाँ पर जो है मेधा पाटकर या फिर जो है इन तीनों में से अरुंधति राय या फिर किसी का नाम यहाँ पर होना चाहिए था, तो यहाँ पर यही गलत है। ये दोस्तों जो तृप्ति देसाई हैं इनका संबंध दोस्तों भूमाता ब्रिगेड से है। किससे? भूमाता, भूमाता ब्रिगेड से, तो इनको यहाँ पर लिया के जोड़ दिया है, यही गलत है या फिर जो है सुमेलित नहीं है। वैसे मेधा जी का नाम यहाँ पर होना चाहिए था। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें जो है राज्यसभा और विधान परिषद का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितने वर्ष है? तो याद रखेंगे राज्यसभा की बात करेगा तभी भी, विधान सभा विधान परिषद की बात करेगा तभी भी, ठीक है। तो तीस वर्ष है, सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। <coughs> सॉरी यहाँ पर जो सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और ये आप दोस्तों अनुच्छेद जो है चौरासी और जो है एक सौ तिहत्तर में देख सकते हैं। बिल्कुल आपका जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, इसमें कौन सा जो कि सॉरी सही है वो बताना है। यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही है वो बताना है, सुमेलित सही कौन सा है। तो बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर ऐसी गलती आपसे भी हो सकती है, तो ध्यान रखेंगे एग्जाम में। तो दोस्तों यहाँ पर वन्य जीव जो अभी अधिनियम हमने कई बार डिस्कस किया तो आप जानते हैं उन्नीस सौ बहत्तर है, ये गलती है। सही बत, सही कौन सा ये बताना है, तो बहत्तर ये तो गलत है। जैव विविधता भी हमने अभी डिस्कस किया है, आपका दो हज़ार दो है, दो हज़ार दो यहाँ पर होना चाहिए था, चार लिखा है। और यहाँ पर पशु क्रूरता जो अधिनियम है ये बिल्कुल ही ठीक है। और पर्यावरण अभी हमने छियासी बताया था आपको, आप देख ही रहे हैं कई बार क्वेश्चन में भी देख रहे होंगे। तो कौन सा सही है, सिर्फ यहाँ पर जो है पशु क्रूरता अधिनियम जो दे रखा है उन्नीस सौ साठ यही सही है, तो सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। ये नहीं वाला और है वाला ही काफ़ी इसमें ध्यान देना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, भारत में कौन सा ऐसा पहला राज्य है जिसने पंचायती राज व्यवस्था दोस्तों अपनाया था? तो कौन है भैया सबसे पहले? तो याद रखेंगे एग्जाम में ये भी कई बार जो है इनका फेवरेट क्वेश्चन है, आता ही आता है। तो देखिए राजस्थान का नागौर जिला आप जानते हैं, बिल्कुल यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। दो अक्टूबर दोस्तों जो है उन्नीस सौ तिरपन, सॉरी यहाँ पर उन्नीस सौ जो है उनसठ को, उन्नीस सौ उनसठ को दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर ए हो जाएगा। तिरपन में तो हम वहाँ उससे भी पहले जा रहे हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? ये भी फेवरेट क्वेश्चन है इन लोग का, सारनाथ में, आप सभी लोग जानते ही हैं। पहले जो ये दिए थे उपदेश, इसको कहते क्या हैं, कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएंगे, किसी नाम से उसको जानते हैं बताएंगे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट बात करेंगे, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में किसी तरह का विवाद होने पर चुनाव याचिका किसके समक्ष जो है दोस्तों दायर की जा सकती है? तो ये जो है उच्चतम न्यायालय के समक्ष या फिर कहें तो सर्वोच्च न्यायालय के दोस्तों समक्ष जो है दायर किया जा सकता है। तो बिल्कुल यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष, और अनुच्छेद जो है आपका इकहत्तर है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल, सॉरी सरदार वल्लभ भाई कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है भैया? तो ये जो जनपद है ये है मेरठ में है। कहाँ है? सरदार वल्लभ भाई वल्लभ भाई कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय जो है ये उत्तर प्रदेश के मेरठ में स्थित है। दो हज़ार में ये जो है क्या कहते हैं स्थापित किया गया या फिर जो है स्थापित किया गया या फिर जो है बना है। नेक्स्ट बात करेंगे, राज्यसभा के लिए निर्वाचित अथवा नामित सदस्य को दोस्तों कार्यकाल कितना होता है? आप जानते हैं छह वर्ष होता है। और साथ ही साथ आप याद रखेंगे हर दो वर्ष में क्या होता है, एक बटा तीन जो है जो है सदस्य क्या होते हैं वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं, ये भी याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी एग्जाम में आपके पूछा ही जाता है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है जो है क्रिप्टो करेंसी क्या है? आप जानते हैं डिजिटल मुद्रा है या फिर कहेंगे आभासी, आभासी मुद्रा या फिर जो है डिजिटल मुद्रा कहते हैं। ए बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट बात करेंगे दसवीं अनुसूची, जानते हैं कि मैं क्या प्रावधान है, दल बदल से रिलेटेड है, मैंने याद करवाया था अनुसूची, बिल्कुल यहाँ पर जो सी राइट आंसर हो जाएगा, दल बदल पर रोक, सी, ठीक है, दल बदल पर रोक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और जो है एग्जाम में आपके कई बार ये भी पूछा था कि कब से ये स्टार्ट हुआ है, तो ये भी याद रखिएगा उन्नीस सौ जो है पचासी, उन्नीस सौ पचासी से दोस्तों जो है मतलब आपका बावनवां संविधान संशोधन है उन्नीस सौ पचासी, याद रखिएगा, सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे हिपेरिन जो नामक एक प्रोटीन का स्रावण कहाँ होता है? हिपेरिन नामक जो प्रोटीन का स्रावण है भैया ये जो है यकृत की कोशिका से होता है, बिल्कुल यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, जो थक्का जपने से रोकता है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों की सूची किस अनुसूची में दोस्तों ये प्रावधानित है? तो दोस्तों किसमें आपको मिल जाएगा, पहली में ही अनुसूची में आपको मिल जाएगा, ए बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, ये तो सबको पता ही होगा। नेक्स्ट बात करेंगे मिद जो मिशन इंद्रधनुष है किस मंत्रालय द्वारा चलाया जा रहा है? तो मिशन इंद्रधनुष आप जानते होंगे स्वास्थ्य एवं जो है परिवार कल्याण मंत्रालय, मिशन इंद्रधनुष बच्चों के स्वास्थ्य से रिलेटेड आप जानते ही हैं। दिसंबर दोस्तों 2014 से दोस्तों ये शुरू है, दिसंबर 2014 से शुरू है, सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राज्यपाल विधान परिषद में ऐसे सदस्यों को मनोनीत करते हैं जिन्हें विशेष क्षेत्रों में विशेष ज्ञान अथवा व्यवहारिक अनुभव प्राप्त है, वे हैं। तो देखिए साहित्य पांच, पांचों में कर सकते हैं, साहित्य के क्षेत्र में उनको होगा, ये खत्म होने वाला आप जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर विज्ञान या फिर कला या फिर सहकारी आंदोलन या फिर समाज सेवा, तो उपयुक्त सभी यहाँ पर मार सकते हैं, ठीक है, पांचों में से किसी में रहेंगे तो जो है इनको कर सकता है राज्यपाल मनोनीत। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अनुच्छेद याद रखेंगे वो आपका जो है 171 है, 171 के पांचवें नंबर में है अनुच्छेद। नेक्स्ट बात करेंगे कुसुम जो है ये योजना संबंधित किससे है? कुसुम जो दोस्तों है ये क्या है, ये भैया भैया सौर ऊर्जा संयंत्र से जो है, सौर ऊर्जा संयंत्र से रिलेटेड है। और 2018-19 से ये जो है आम बजट में दोस्तों ये स्टार्ट हुआ है। और इसका लक्ष्य क्या है, लक्ष्य दोस्तों ये है कि जो है दस हजार जो मेगावाट का बंजर भूमि जो किसानों की है उसमें दस हजार, दस हजार जो मेगावाट का जो है बिजली उत्पादन करना। यहाँ पर सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा, सौर ऊर्जा के द्वारा, सौर ऊर्जा संयंत्र के द्वारा जो भी कह सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे संयंत्र के द्वारा राष्ट्रपति सॉरी राष्ट्रीय आपात के दौरान, राष्ट्रीय आपात के दौरान जो है अनुच्छेद क्या कर रहा है तीन सौ अंठावन के अंतर्गत कौन सा मूल अधिकार स्वतः निलंबित हो जाता है? तो भैया आप जानते हैं कि आपातकाल लगता है तो जो स्वतंत्रता का अधिकार है अनुच्छेद 19 ये निलंबित हो जाता है। ये नहीं कि अब यहाँ पर आपातकाल लगा हुआ है और आप जो है गोष्ठी करने लगे, तो यहाँ पर जानते हैं स्वतः जो है ये निलंबित हो जाता है, पुलिस बहुत मार मारेगी या फिर सशस्त्र सेनाएं। यहाँ पर डी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे मेक इन इंडिया कार्यक्रम में वर्ष 2022 तक सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण क्षेत्र की कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का दोस्तों यहाँ पर लक्ष्य रखा गया है? तो याद रखेंगे 16 से बढ़ाकर 25 जो है रख करने का जो है यहाँ पर लक्ष्य ये रखे हैं, 16 से बढ़ाकर के 25 प्रतिशत, तो 25 प्रतिशत इसका राइट आंसर हो जाएगा। लक्ष्य क्या रखा गया है? 25 प्रतिशत, बिल्कुल यहाँ पर जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, संविधान के अनुसार विधानसभा में अधिकतम और न्यूनतम सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? अधिकतम और न्यूनतम जो है सदस्यों की जो संख्या है वो कितनी हो सकती है भैया? तो अधिकतम जो है 500 तक हो सकता है, अधिकतम जो है वो 500 तक हो सकता है, न्यूनतम जो है 60 तक हो सकता है। लेकिन कई आप ऐसे राज्य देखे होंगे जैसे आपका जो है नागालैंड हो जाएगा, नागालैंड में आपका जो है, नागालैंड में आपको 46 मिल जाएगा जो संख्या है वो। आप जो है मिजोरम में देख सकते हैं, मिजोरम में जो है आपको 40 मिल जाएगा, और गोवा में आपको 40 मिल जाएगा, गोवा में 40 होगा। और जो सिक्किम में आप देखेंगे तो ये सब अपवाद में आते हैं, सिक्किम में आपके 32 है, तो ये सब अपवाद में आते हैं, याद रखेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अधिकतम जो 500 और न्यूनतम जो है 60 ही याद रखेंगे आप। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, मुद्रा योजना द्वारा कितने प्रकार के लोन या फिर ऋण जो है जारी किए जाते हैं? तो दोस्तों याद रखेंगे मुद्रा योजना के द्वारा जो है दोस्तों तीन प्रकार के जो है, तीन प्रकार के जो है लोन है। कौन कौन से हैं भैया? शिशु है, शिशु लोन का ये सब नाम है, ठीक है, शिशु है, और उसके बाद किशोर है, और एक जो है तरुण है। अब इसमें क्या है, शिशु वाले में पचास हजार तक जो है ऋण मिल सकता है, और इसमें जो है पचास हजार से लेके पाँच लाख तक, और इसमें पाँच लाख से लेकर के दस लाख तक, ठीक है। तो याद रखेंगे तीन प्रकार का है, सी बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सी मद जो है संघ सूची का एक विषय है, इसमें से कौन सा है जो कि संघ सूची का एक विषय भैया? तो ये प्रकाश स्तंभ है, ए बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। प्रकाश स्तंभ जो है ये संघ सूची का है, बिल्कुल ए बिल्कुल ही आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य गैर जो है बैंकिंग वित्तीय कंपनी नहीं करती है? तो जो गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी है वो कौन सा नहीं करेंगी? देखिए उधार देना, चिट फंड जो संबंधी कारोबार हो गया, बीमा और सब भी चीज़ें हैं वो करती हैं, लेकिन ये कौन सा नहीं करती है? तो बिल्कुल याद रखिएगा कृषि गतिविधियां या फिर जो है औद्योगिक से रिलेटेड ये सब नहीं करती हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों ये लगभग में 40 क्वेश्चन थे और 20 नंबर ये सेट था। आशा करते हैं दोस्तों कि आपको ये सेट, आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आया होगा। तो अधिक से अधिक वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और ऐसे ही प्रैक्टिस सेट हमारे साथ सॉल्व करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Like and share.